नमस्कार आप देख रहे हैं खबर गती और मैं हूँ आपके साथ कंचर कॉंग्रिस अद्धक्ष राहूल गांधी 22 अक्टूबर को रायपूर आएंगे वो यहाँ पर राजस्तरिय किसान रैली को संबोधित करेंगे उनके आने की घुषना सोमवार को प्रदेश कॉंग्रिस अद्धक्ष भूपेश बगेल ने कर दी है धमतर जलाद्धक्ष मोहन लालवाली ने बताया कि धमतरी नगरी कुरूद मेगा मगर लोट से हजारों की तादात में किसान रायपूर जाएंगे लालवाली ने बताया कि धमतरी जले से लगभख 10,000 के आसपास किसान समलित होंगे दरसल कॉंग्रिस पताधिकादी विधान सभा चुनाव की मदे नजर प्रत्याशियूप के चैन स्टायर प्रचारकों के सुची जारी करने के साथ पार्टी के आला कमान की राजजुनेतिक सभाओं के क्रम निर्धारन से जुटे हुए हैं इसी दोरान पिसे से चीफ बुपेश भगेल को प्रदेश प्रभारी पियल पुनिया ने कॉल कर उन्हें राहूल गांदी के दौरे की जानकारी दी हमारा राष्टी अध्यक्ष मानिय श्री राहूल गांदी जी 22 तरीक को साइंस कालेज में दो बजे रायपूर में किसान सम्मिधन सभा को सम्भूतिक करने 36 गड़ के चुनाओं बोसित होने के बाद पहली ये आम सभा लेने रायपूर पहुँच रहा है 36 गड़ के किसानों को दुद्रद समझे उनके दुद्रद और उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए वे आप वहां के मन से किसानों के सम्मिलान को सम्मोजित पर गए कॉंग्रेस कंतरी जीले से कॉंग्रेस के बहुत सेक्रियों संख्याओं में हज्जारों कारकरता आप वोटर सैक्ल रैली के रूप में और अपनी गारियों कार रेकल साधन से हज्जारों की संख्या में 22 तरीकों सभी कांगर्जन, वरिष्ट कांगर्जन, ब्लाग, शहर, जिला, सभी लोग कारिकम को सभर बनाने में लगे हैं और विस्चित उचे ये आगार तुरी 36 गण में पहली सभा का जीत का आगार कांगर्ज का होगा प्रतिके राष्टी अज्डच स्री राहूल गांधी जी किसानुं की सभा को संभोधित करने के लिए रैकुर पहुंच लाग, उसी तरह तम्यमें, आज हमारे जीला कॉंगर्ज कमिटी धंतरी में समस्त जीला कॉंग्रेस कमेटी के पदादिकारी, ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी, ग्रामेड के पदादिकारी और ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी सहर की पदादिकारी, एनेस युवा कॉंग्रेस सभी की बैठाकाज यहां पर रहुत की गए, जिसमें हम लोग 200 से ज़्यादा गाड के चलिए 200 गड़ियां जाएगी 200 गाड़ियों में आप 15, 12 से 15 लोग 10 से 12 लोग जाएंगे तो इंटू कर देंगे तो बारा दूनी 24 सवब 25 सवब मतलब हमारे खुल टोटल परस्वनली गाड़ी मिलाके 5000 से उपर लोग दमतरी विधान सभा से जाएंगे तो हमारे प्रदेश कॉंगर्स कमिंटी कद्ध माने गोपेस बगेल जी बता पाएंगे कि दमतरी विधान